All of you welcome to my YouTube channel. आप सबका इस चैनल में, इस क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। यदि आप नए हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सर्वप्रथम आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, जिससे आपको सभी प्रकार के वीडियो समय-समय पर प्रोवाइड होते रहें। तो विद्यार्थियों, आज हम सब इंटरमीडिएट English Poetry का टॉपिक A Lament है, जिसको पढ़ने का प्रयास करेंगे। A Lament has been composed by P B Shelley, Percy Bysshe Shelley द्वारा लिखा गया है। पर्सी बीजी शैली अंग्रेजी के बहुत बड़े कवि हैं, जो कि रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं और अपने संक्षिप्त जीवन में इन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है। अपने इस 30 वर्ष के संक्षिप्त जीवन में इन्होंने बहुत से ओड, बहुत से ऐसे एलजी इन्होंने लिखे हैं जो कि इंग्लिश लिटरेचर में बहुत प्रसिद्ध है। तो कवि से संबंधित, पोएट संबंधित क्वेश्चन आपकी सिलेबस में नहीं आते हैं, आपके पेपर में नहीं आते हैं, सिलेबस में नहीं है, इसलिए हम केवल इनके जो इस पोयम है उसको पढ़ने का प्रयास करेंगे। अटेंशन, I love you. ध्यान दीजिए विद्यार्थियों, थोड़ा हम संक्षिप्त जानकारी प्रदान करते हैं आपको इनकी कविता के बारे में। यह पोयम 1821 ईस्वी में लिखा गया है। कवि को लगता है कि अब हम बहुत ज़्यादा दिन तक इस संसार में नहीं रह पाएंगे, तो अपने उस दुख को, अपने उस करुणा को इन्होंने प्रकट करने का प्रयास किया है कि जो समय बीत जाता है वो फिर से नहीं आता है। अर्थात हम युवा थे, वह युवा अवस्था अब इस जब हम बुजुर्ग हो गए हैं, वृद्ध अवस्था में हो गए हैं, वापस नहीं आ सकता है। अर्थात वो बस, बसंत का ऋतु व गर्मी की ऋतु व जाड़ा की ऋतु जो हमें बहुत मन भाता था, पसंद आता था, वो अब इस अवस्था में, वृद्धावस्था में बिल्कुल मुझे पसंद नहीं आ रहा है। इसलिए हमें समय पर सभी कार्य करना चाहिए जिससे हम बहुत अधिक विकास कर सकें और समाज को बहुत अच्छा दे सकें। अर्थात in A Lament P B Shelley expresses his deep sorrow and dismay at the last step of his life. He observed that his days and dreams have gone with the wind forever. In the prime of his life, his feeling faith in himself was unshakable, but it has now disappeared. ऐसा वो विचार करते हैं। Attention, I love you once again, let's start. यहाँ पर दो स्टेंजा हैं।
ध्यान दीजिए, सबसे पहले फर्स्ट स्टेंजा को रीड करते हैं, रिसाइट करते हैं। O world, O life, O time, on whose last steps I climb, trembling at that where I had stood before, when will return the glory of your prime, no more O never more. कवि इस समय कह रहा मैं वृद्धावस्था में हूँ। कवि कह रहा है ओ वर्ल्ड, ओ संसार, ओ लाइफ, ओ जीवन, ओ टाइम, ओ समय, आई क्लाइंब लास्ट स्टेप अब मैं अपने जीवन की अंतिम पड़ाव पर हूँ, अर्थात मैं यहाँ पर चढ़ चढ़ गया हूँ, अब नीचे नहीं आ सकता हूँ, अर्थात मैं अपने जीवन के लास्ट स्टेप अंतिम पायदान पर हूँ। और जब अंतिम पायदान पर हूँ तो क्या कह रहा, वेयर जहाँ पर I had stood before trembling at that, जहाँ पर मैं पहले से खड़ा हुआ, ट्रेम्बलिंग एट that, अब मैं कांप रहा हूँ, अब मैं इस अवस्था में आ गया हूँ, इस वृद्धावस्था में आ गया हूँ, अब मैं कांप रहा हूँ। अर्थात वह संसार, वह जीवन, वह समय जो बीत गया है अब मुझे मिलने वाला नहीं है। वो कह रहा है when will return the glory of your prime, अर्थात तुम्हारे उत्कर्ष का जो यश है कब वापस लौटेगा। अर्थात कवि कह रहा है कि मेरे जीवन का जो यश भरा, जो मैं युवावस्था में था, बहुत अधिक लोग मुझे जानते थे, मैं बहुत कार्य करता था, अब मैं वृद्ध अवस्था में हो गया हूँ तो मुझे कोई नहीं पूछता है। वह तुम्हारे उत्कर्ष का जो यश है कब वापस होगा। तो कवि कह रहा है PB Shelley नो मोर, कभी नहीं आएगा, ओ नेवर मोर, कभी नहीं आएगा। अर्थात कवि अपनी दुख को प्रकट करते हुए कहता है कि चाहे वो संसार हो, चाहे वो जीवन हो, चाहे वो समय हो, ये तीनों बहुत इम्पोर्टेंट है जीवन का। अगर जो बीत गया वो फिर से वापस नहीं आता। अर्थात वो वर्ल्ड, वो संसार, वो लाइफ, वो जीवन, वो टाइम, वो समय, वह समय जहाँ पर मैं क्या अपने अंतिम पड़ाव पर हूँ, अपने जीवन के अंतिम सीढ़ी पर हूँ, अंतिम पायदान पर हूँ, जहाँ पर मैं खड़ा हुआ कांप रहा हूँ, मैं इतना वृद्ध हो गया हूँ कि मैं कांप रहा हूँ, मैं इधर उधर चल नहीं सकता हूँ। और जब ये प्रश्न पूछा जाता तो मैं ये प्रश्न पूछता हूँ कि तुम्हारे उत्कर्ष के, तुम्हारे उस सुख का यश कब वापस होगा। तो मुझे अनुभव होता है नो मोर ओ नेवर मोर, अब नहीं, अब कभी भी नहीं होगा। कहने का तात्पर्य है the poet hankers after the past world life and time that were much charred with pleasure and delight. He observed that since the last moment of his life is approaching, the hope of joy is meaningless. अर्थात अब हमारा जो जीवन है वो यही है वास्तविक जीवन जो प्रेजेंट है। ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट स्टेंजा क्या कह रहे हैं, out of the day and night a joy had taken flight, fresh spring and summer and winter o'er, move my faint heart with grief with delight, no more O never more. अर्थात आउट ऑफ the day मतलब दिन का समाप्त होना, तो दिन से समाप्त होने का तात्पर्य नहीं यहाँ डे एंड नाइट दिन और रात, अ जॉय आनंद, टेकन फ्लाइट, टेकन फ्लाइट उड़ान समाप्त हो गए, स्प्रिंग बसंत ऋतु, समर गर्मी सीजन, विंटर जाड़ा, और मीन्स होता है दूसरा अर्थात सफेद पक्का सफेद, फेंट बेहोश हो जाना, होश में न रहना, हार्ट हृदय, ग्रीफ दुख, सारो, डिलाइट प्रसन्नता। कवि कह रहा है कि मेरे, हाँ, मेरे दिन और रात से, मेरे दिन और रात से सभी प्रकार का जो जॉय है, आनंद है, टेकन फ्लाइट उड़ गया है, समाप्त हो गया है। अर्थात वृद्धावस्था ने मेरे सारे सुख को बिल्कुल से नष्ट कर दिया है। फ्रेश स्प्रिंग, वो स्वच्छ, वह ताजगी, वह हरा भरा बसंत, वह गर्मी की ऋतु, वह विंटर जाड़े का जो कोहरा है, वो अब क्या दे रहा है मुझे। पहले ये सब क्या था, सुख दे रहा था, लेकिन वो बसंत ऋतु, गर्मी की ऋतु और जाड़े का कोहरा विद डिलाइट, बट अब ये डिलाइट प्रसन्नता के स्थान पर मेरे हृदय को दुख दे रहा है, मेरे हृदय को दुख से मुरझा दे रहा है। और नो मोर ओ, ओ नेवर मोर, अर्थात वह दिन और रात से सभी प्रकार का जो जॉय है, नो मोर अब कभी नहीं आएगा, नहीं, नहीं आएगा, ओ नेवर मोर अब कभी नहीं आएगा। अर्थात कहने का ऐसा है, कवि कह रहा है मेरे दिन और रात से सभी प्रकार का आनंद बिल्कुल समाप्त हो गया है, इसलिए वो बसंत ऋतु, वो गर्मी के ऋतु और वो जाड़े का जो कोहरा था, जो पाला था, वो प्रसन्नता के स्थान पर अब मेरे हृदय को दुख देता है। और अब मुझे अनुभव हो रहा है नो मोर, अब नहीं, अब कभी भी नहीं। अर्थात the poet feels that joy now has quite disappeared from his life. ध्यान दीजिएगा, once the spring, the summer and the winters covered with dense frost was, frost were subjects of delights and laughter for him. कहने से कवि अनुभव करता है कि अब आनंद और मुस्कुराहट उसके जीवन से बिल्कुल दूर हो चुका है। पहले जो बसंत ग्रीष्म कोहरे से, से आच्छादित ढका जाड़ा जो उसे बहुत अच्छा आनंद भी खुशियों से भर देता था, अब उसे उदासी देता है। अर्थात now they have become the agents of sorrow, sadness, grief for him. अर्थात ये किसके एजेंट हो गए हैं? सारो हो गए हैं, दुख के हो गए हैं और सैडनेस के हो गए हैं। तो कब यहाँ पर इसको बताने का प्रयास किया। दोनों स्टेंजा में यदि हम देखने का प्रयास करेंगे विद्यार्थियों, तो Apostrophe figure of speech है। यह एक एलिजी है जो कि डेथ पर रिमार्क किया गया है, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर कवि ने अपने उस दुख को, दुख की भावनाओं को प्रकट करने का प्रयास किया गया है, क्योंकि जो समय होता है वो बिल्कुल चेंजेबल है। इसके समय के साथ हमें अपने आप को बदल लेना चाहिए। तो यहाँ पर कवि ने केवल ये बताने का प्रयास किया है कि जो आनंद है अब वो हमारे जीवन में नहीं है, केवल दुख है। इस बात का मुझे दुख है, तो कवि ये बताने का प्रयास किया है। मैं आशा करता हूँ आपको ये पोयम बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। Thank all of you.